श्री अग्नि पुराण के 110वें अध्याय में गंगा जी की महिमा में अग्निदेव कहते हैं, अब गंगा का महात्म्य बतलाता हूँ। गंगा का सदा सेवन करना चाहिए। वह भोक्ष और मोक्ष प्रदान करने वाली है। जिनके बीच से गंगा बहती है, वे सभी देश श्रेष्ठ तथा पावन हैं। उत्तम गति की खोज करने वाले प्राणियों के लिए गंगा ही सर्वोत्तम गति है। गंगा का सेवन करने पर वह माता और पिता दोनों के कुलों का उद्धार करती है। एक हज़ार चंद्रायन व्रत की अपेक्षा गंगा जी के जल का पीना उत्तम है। एक मास गंगा जी का सेवन करने वाला मनुष्य सब यज्ञों का फल पाता है। गंगा देवी सब पापों को दूर करने वाली तथा स्वर्गलोक देने वाली है। गंगा के जल में जब तक हड्डी पड़ी रहती है, तब तक वह जीव स्वर्ग में निवास करता है। अंधे आदि भी गंगा जी का सेवन करके देवताओं के समान हो जाते हैं। गंगा तीर्थ से निकली हुई मिट्टी धारण करने वाला मनुष्य सूर्य के समान पापों का नाशक होता है। जो मानव गंगा का दर्शन, स्पर्श, जलपान अथवा गंगा का नाम कीर्तन करता है, वे अपनी सैकड़ों हज़ारों पीढ़ियों के पुरुषों को पवित्र कर देता है। 111वें अध्याय में प्रयाग महात्म्य में अग्निदेव कहते हैं, ब्राह्मण, अब मैं प्रयाग का महात्म्य बताता हूँ, जो भोग और मोक्ष प्रदान करने वाला तथा उत्तम है। प्रयाग में ब्रह्मा, विष्णु आदि देवता तथा बड़े बड़े मनुष्य निवास करते हैं। नदियाँ, समुद्र, सिद्ध, गंधर्व तथा अप्सराएँ भी उस तीर्थ में वास करती हैं। प्रयाग में तीन अग्निकुंड हैं। उनके बीच में गंगा सब तीर्थों को साथ लिए बड़े वेग से बहती है। वहाँ त्रिभुवन विख्यात सूर्य कन्या जमुना भी है। गंगा और जमुना का मध्य भाग पृथ्वी का जघन माना गया है और प्रयाग को ऋषियों ने जघन के बीच का उपस्थ भाग बताया है। प्रतिष्ठान अर्थात जोशी सहित प्रयाग, कंबल और अष्टर नाग तथा भोगवती तीर्थ, ये ब्रह्मा जी के यज्ञ की वेदी कहे गए हैं। प्रयाग में वेद और यज्ञ मूर्तिमान होकर रहते हैं। उस तीर्थ के स्तवन और नाम कीर्तन से तथा वहाँ की मिट्टी का स्पर्श करने मात्र से भी मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है। प्रयाग में गंगा और जमुना के संगम पर किए हुए दान, श्राद्ध और जप आदि अक्षय हो जाते हैं। भ्रमण, वेद अथवा लोक किसी के कहने से भी अंत में प्रयाग तीर्थ के भीतर मरने का विचार नहीं छोड़ना चाहिए।
प्रयाग में साठ करोड़ दस हज़ार तीर्थों का निवास है, अतः वह सबसे श्रेष्ठ हैं। वासुकी नाग का स्थान, भोगवती तीर्थ और हंस प्रपतन, ये उत्तम तीर्थ हैं। कोटि गौदान से जो फल मिलता है वही इनमें तीन दिनों तक स्नान करने मात्र से प्राप्त हो जाता है। प्रयाग में माघ मास में मनीषी पुरुष ऐसा कहते हैं कि गंगा सर्वत्र सुलभ है, किंतु गंगा द्वार, प्रयाग और गंगा सागर संगम इन तीन स्थानों में उनका मिलना बहुत कठिन है। प्रयाग में दान देने से मनुष्य स्वर्ग में जाता है और इस लोक में आने पर राजाओं का भी राजा होता है। अक्षयवट के मूल के समीप और संगम आदि में मृत्यु को प्राप्त हुआ मनुष्य भगवान विष्णु के धाम में जाता है। प्रयाग में परम रमणीय उर्वशी पुलिन, संध्यावट, कोटि तीर्थ, दस अश्वमेध घाट, गंगा जमुना का उत्तम संगम, रजोहीन मानस तीर्थ तथा वासरक तीर्थ, ये सभी परम उत्तम हैं। एक सौ बारहवें अध्याय में वाराणसी के महात्म्य में अग्निदेव कहते हैं, वाराणसी परम उत्तम तीर्थ है। जो वहां श्री हरि का नाम लेते हुए निवास करते हैं उन सबको वह भोग और मोक्ष प्रदान करता है। महादेव जी ने पार्वती से उनका महात्म्य इस प्रकार बतलाया है। महादेव जी बोले, गौरी, इस क्षेत्र को मैंने कभी मुक्त नहीं किया, सदा ही वहां निवास किया है, इसलिए ये अविमुक्त कहलाता है। अविमुक्त क्षेत्र में किया हुआ जप, तप, होम और दान अक्षय होता है। पत्थर से दोनों पैर तोड़कर बैठ बैठ रहे, परंतु काशी कभी नहीं छोड़े। हरिश्चंद्र, आम्रातकेश्वर, जपेश्वर, श्री पर्वत, महालय, भृगु, चंडेश्वर और केदार तीर्थ, ये आठ अविमुक्त क्षेत्र में परम गोपनीय तीर्थ हैं। मेरा अविमुक्त क्षेत्र सब गोपनीयों में भी परम गोपनीय है। वह दो योजन लंबा और आठ योजन चौड़ा है। वरना और नासी अर्थात असी, इन दो नदियों के बीच में वाराणसी पुरी है। इसमें स्नान, जप, होम, मृत्यु, देव पूजन, श्राद्ध, दान और निवास जो कुछ होता है वह सब भोग एवं मोक्ष प्रदान करता है। एक सौ तेरहवें अध्याय में नर्मदा महात्म्य में अग्निदेव कहते हैं, अब मैं नर्मदा आदि का महात्म्य बताऊंगा। नर्मदा श्रेष्ठ तीर्थ है। गंगा का जल स्पर्श करने पर मनुष्य को तत्काल पवित्र करता है, किंतु नर्मदा का जल दर्शन मात्र से ही पवित्र कर देता है। नर्मदा तीर्थ सौ योजन लंबा और दो योजन चौड़ा है। अमरकंटक पर्वत के चारों ओर नर्मदा संबंधी साठ करोड़ साठ हजार तीर्थ हैं।
कावेरी संगम तीर्थ बहुत पवित्र है। अब श्री पर्वत का वर्णन सुनो। एक समय गौरी ने श्री देवी का रूप धारण करके भारी तपस्या की। इससे प्रसन्न होकर श्री हरि ने उन्हें वरदान देते हुए कहा, देवी, तुम्हें अध्यात्म ज्ञान प्राप्त होगा और तुम्हारा ये पर्वत श्री पर्वत के नाम से विख्यात होगा। इनके चारों ओर सौ योजन तक स्थान अत्यंत पवित्र होगा। यहाँ किया हुआ दान, तप, जप तथा श्राद्ध सब अक्षय होता है। ये उत्तम तीर्थ सब कुछ देने वाला है। यहाँ की मृत्यु शिव लोक की प्राप्ति कराने वाली है। इस पर्वत पर भगवान शिव सदा पार्वती देवी के साथ क्रीड़ा करते हैं तथा हिरण्यकश्यप यहाँ तपस्या करके अत्यंत बलवान हुआ था। मुनियों ने भी यहाँ तपस्या से सिद्धि प्राप्त की है।